हरो फ्रैंग्स माइनीम इस अनुरादा सिंग्ग दोस्तों आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए फिर से कुछ ऐसे सेंटेंसिस लाई हूँ जो की हम अपनी डेली लाइप में बोलते हैं दोस्तों इसके पहले वी मैंने डेली बोले जाने वाले सेंटेंसिस के वीडियो सेयर किये हैं अगर आप उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप उन वीडियो को भी जरूर देखें आप आई होप कि आपको वहां से भी कुछ नया सीखने को जरूर मिलेका, जो व्यूवर मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूगी कि वो इस वीडियो को लास्ट तक देखें, अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और सेयर जरूर करें, मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें तक ही आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो चलिए सुरू करते हैं आज के पहले सेंटेंस के साथ पहला सेंटेंस है मैं आठा चान रही हूं I am sieving flower नेक्स्ट है चाय चान दो, sieve the tea नेक्स्ट है मैं चावल बिन रही थी I was picking out the rice नेक्स्ट एक्जामपल है फल छिल दो, pill of the fruit नेक्स्ट एक्जामपल है तुम बहुत बगबग करते हो, you prattle a lot नेक्स्ट एक्जामपल है तुम हमेशा सिकायत करते रहते हो, you are always complaining नेक्स्ट है आप गलत train में है, you are on the wrong train नेक्स्ट एक्जामपल है वह अपनी कबर खोद रहा है, he is digging his grave नेक्स्ट एक्जामपल है तुम्हें अपने खर्चे कम करने होंगे, you will have to cut down your expenses नेक्स्ट एक्जामपल है मुझसे पंगा मत लो, don't mess with me नेक्स्ट एक्जामपल है काना फूजी मत करो, don't whisper नेक्स्ट एक्जामपल है आम पका हुआ है, mango is ripe नेक्स्ट है, स्याम ने मुझे चौका दिया, स्याम startled me नेक्स्ट है, मैं उसे नहीं चाहती की हमारे मामले में आए I don't want her that she meddles in our matter नेक्स्ट है, अपनी आउकात में रहो, be in your limit नेक्स्ट है, मेरी कार खराब हो गई, my car broke down नेक्स्ट है, उसका office कितना दूर है, how far is her office नेक्स्ट है, जीब बाहर निकालो, stick out your tongue नेक्स्ट है, वे लोग घुटनों के बल क्यों बैठे हुए हैं, why are those people kneeling down नेक्स्ट है, मैनत हमेशा रंग लाती है, hard work always pays नेक्स्ट है, वे दोनों एक दूसरे पर फिदा हो गए, they fail for each other तो दोस्टों ये थे कुछ ऐसे sentence हैं जो हम अपनी daily life में बोलते हैं I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like जरूर करें दोस्तों, इंग्रिस बोलने के लिए practice ज़्यादा जरूरी है, तो आप practice करते रहिए जितना जादा से जादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको इंगिस बोलने में आसानी होगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तैंक यू सो मच